हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनी Soni Food Style में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो ढेर सारी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसे फैमिली में, फ्रेंड में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कर लीजिए जिससे नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। गर्मियाँ आ गई हैं, गर्मियों में ठंडी ठंडी चीज़ें खाना हर किसी को अच्छा लगता है। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, गर्मियों में ठंडक देने वाला custard falooda, जो हर किसी का फेवरेट भी होता है और हर किसी को पसंद भी आता है। गर्मियों में हम ठंडे ठंडे फालूदा बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा आसान है इसे बनाना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। custard falooda बनाने के लिए सबसे पहले एक गिलास लेंगे और उसमें दो चम्मच हम सब्जा सीड डाल देंगे, यानी सब्जा के बीज या चिया सीड बोल सकते हैं। अब थोड़ा सा हम पानी लेंगे और इसे भिगो देंगे करीब करीब पाँच मिनट के लिए, जिससे ये फूल जाएंगे। तो इसे साइड में रख देंगे। अब मैंने एक कटोरी ली है, उसमें दो चम्मच हम custard पाउडर डाल देंगे। वनीला फ्लेवर का मैंने लिया है, बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। और आधा कप मैंने नॉर्मल दूध लिया है, तो इसे डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा दूध डालकर हम इसका घोल तैयार कर लेंगे। ये नॉर्मल दूध होना चाहिए, तो इसे घोल लेंगे, साइड में रख देते हैं। अब मैंने एक पैन लिया है, उसमें आधा लीटर मैंने पानी डाल लिया है। इसे उबलने देंगे। अच्छे से उबाल आने के बाद एक चौथाई कप मैंने यहाँ फालूदा सेव होती हैं या फालूदा नूडल भी बोल सकते हैं, ये डाल लेंगे। इसे पकने देंगे करीब करीब दो से तीन मिनट के लिए। तो ढक कर इसे पका लेते हैं हम दो से तीन मिनट, या जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाएं। देखिए दो से तीन मिनट हो गई हैं, चेक कर लेते हैं ये अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं कि नहीं। तो इसे निकाल के हम चेक कर लेंगे, ये अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम इसे छान लेंगे, एक छलनी में इसे निकाल लेते हैं। और ये चिपके नहीं, इसके लिए हम इनके ऊपर थोड़ा सा नॉर्मल पानी डाल लेंगे। तो छान लेते हैं इसे। अब एक पैन लेंगे और उसमें डेढ़ कप हम दूध डालेंगे और चम्मच से चलाते हुए हम इसे उबाल लेंगे अच्छे से, ताकि ये तले में चिपके नहीं। दूध में अच्छे से उबाल आ गया है। अब जो हमने custard का घोल बनाकर रखा था उसे डाल लेंगे। डालने से पहले एक बार चम्मच से अच्छे से इसे चला लेंगे और इसे डाल लेते हैं दूध में। और इसे थोड़ा-थोड़ा करके डाल लेंगे और स्पैचुला से हम अच्छे से चला लेंगे, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लगेगा। तो दो से तीन मिनट हम इसे पका लेते हैं। दो मिनट मैंने इसे पका लिया है। दो चम्मच हम चीनी डाल देंगे, या आप चीनी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ठंडी चीज़ें थोड़ी मीठी अच्छी लगती हैं।
तो इसे मैंने पका लिया है, ये अच्छे से गाढ़ा हो गया है, अब इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब गैस को बंद कर देंगे और हम इस मिक्सचर को अच्छे से ठंडा कर लेंगे। ये देखिए सब्जा सीड भी बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं, आप देख पा रहे होंगे। अब दो गिलास लेंगे और जो हमने custard मिक्सचर ठंडा होने के लिए रखा है वो ले लेंगे और दो से तीन चम्मच हम डाल लेंगे। ठंडा होने के बाद देख, आप देख पा रहे होंगे ये बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। जो भी चीज़ें आप इसमें डाल रहे हैं अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ी सी हम फालूदा सेव डाल लेंगे और सारी चीज़ें बिल्कुल ठंडी होनी चाहिए। थोड़ी सी सब्ज़ा सीड डाल लेंगे, जितने भी आपको पसंद हो आप उसके अनुसार डाल सकते हैं। थोड़े से ड्राई फ्रूट और कलरफुल चेरी डाल लेते हैं, जिससे ये देखने में भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा। और यहाँ मैं एक एक स्कूप वनीला ice cream का डाल रही हूँ। आप चाहें तो custard icecream है तो वो भी डाल सकते हैं। एक बार फिर से हम सारी चीज़ें डाल देंगे। तो सबसे पहले हम custard मिक्सचर डाल लेंगे, उसके बाद फालूदा शेव डाल लेंगे, फिर हम सब्जा सीड डाल लेंगे और लास्ट में हम दो दो स्कूप वनीला ice cream के या जो भी ice cream आपको पसंद हो आप उसी का स्कूप इसमें डाल सकते हैं। सबसे लास्ट में हम इसे गार्निश करेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट के साथ। कलरफुल हम चेरी डाल लेंगे और एक एक चेरी हम और लगा देते हैं। तो ये लीजिए custard falooda बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, एकदम ठंडा ठंडा आप इसे एंजॉय कर सकते हैं और इन गर्मियों में आप इसे ज़रूर बनाइए। उम्मीद है ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो ढेर सारी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसे फैमिली में, फ्रेंड में। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।